उनसठ हज़ार आठ सौ रुपये में आप इस कार को घर लेके जा सकते हो, जिसमें आपको कोई प्रोसेसिंग फीस नहीं पे करनी पड़ती, कोई हिडन चार्ज आपको पे नहीं करना पड़ता। ये है मारुति की तरफ से न्यूली लॉन्च डिजायर, जो कि 2024 मॉडल है और ये डिजायर का टॉप मॉडल है, जिसको हम जेड एक्स आई प्लस भी कहते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको इस कार की डिटेल में प्राइस के बारे में बताऊंगा, डिटेल में इस कार के फाइनेंस के बारे में बताऊंगा, मिनिमम डाउन पेमेंट आप कितनी करा सकते हो, मैक्सिमम कितने साल के लिए इस कार पे आप लोन ले सकते हो, वो सारी चीज़ें आज की वीडियो में आपको बताऊंगा। तो चलिए रिव्यू स्टार्ट करते हैं। रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको इसके कुछ फीचर्स के बारे में बता देता हूँ। इसमें आपको फुल्ली एलईडी हेडलाइट सेटअप मिल जाता है, एलईडी फॉग लैम्प मिल जाएंगे और एलईडी टेल लाइट भी मिलने वाली है। 360 डिग्री कैमरा मिल जाएगा, डायमंड कट में इसके अलॉय व्हील्स आपको मिल जाते हैं जो कि 15 इंच के होते हैं। सनरूफ आपको इसमें मिलने वाला है। बूट स्पेस इस कार का 382 लीटर होता है। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल भी इसमें आपको मिल जाता है, क्रूज कंट्रोल भी मिलने वाला है और इस कार में आपको 6 एयरबैग्स भी मिल जाते हैं। अब बात करते हैं इसकी डिटेल में प्राइस के बारे में। और ये जो मैं आपको प्राइस बताने वाला हूँ ये मैं आपको दिल्ली एनसीआर का बताऊंगा। और इस मॉडल का नाम जो है डिजायर का Z X I plus petrol, जो कि टॉप मॉडल है। इसका एक्स शोरूम प्राइस दिल्ली में दस लाख चौदह हज़ार रुपये है। रोड टैक्स इसमें आपको एक लाख एक हज़ार चार सौ रुपये में मिल जाता है, जिसमें स्मार्ट कार्ड फीस भी ऐड रहती है। इंश्योरेंस इसमें आपको उनचास हज़ार नौ सौ रुपये में मिलता है, जिसमें आपका एक साल जीरो डेप इंश्योरेंस और 3 साल थर्ड पार्टी इंश्योरेंस, और ये जो इंश्योरेंस है कैशलेस मिलने वाला है। और इसमें एचपी के जो चार्ज है वो आपको पंद्रह सौ रुपये पे करने पड़ते हैं अगर आप फाइनेंस कराते हो। अगर इस कार को आप कैश में लेते हो तो ये पंद्रह सौ रुपये आपको पे नहीं करने पड़ते। टीसीएस चार्ज इसमें 1% होता है एक्स शोरूम का, जो कि दस हज़ार एक सौ चालीस रुपये होता है। और एमसीडी पार्किंग चार्ज चार हज़ार रुपये आपको पे करने पड़ते हैं। फास्टैग के इसमें आठ सौ रुपये होते हैं। ये ऑप्शनल रहेगा, अगर आप लेना चाहते हो तो ले सकते हो, अदरवाइज कोई इशू नहीं। और बेसिक किट आपको चौदह हज़ार एक सौ अड़तालीस रुपये में मिल जाती है। इसमें काफ़ी सारी एक्सेसरीज आपको मिलने वाली है, बट ये जो है ना चौदह हज़ार एक सौ अड़तालीस रुपये, ये ऑप्शनल रहेगा, आप इसको हटवा भी सकते हो। टोटल कैश में ये गाड़ी आपको ग्यारह लाख पचानवे हज़ार आठ सौ अट्ठासी रुपये में आपको मिलने वाली है। और इसमें बेसिक किट में क्या-क्या आपको मिल जाता है अब मैं आपको वो बता देता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हो, एक इसमें आपको मैट मिलेगा, मड फ्लैप मिल जाएगा और गॉड की कोई भी मूर्ति आप ले सकते हो, आप जिस भी गॉड को मानते हो। और साथ में आपको परफ्यूम भी मिलने वाला है, रेन वाइजर आपको मिल जाता है, कार का जो कवर होता है वो भी आपको मिल जाएगा, सीट कवर मिलेगा, स्टीयरिंग कवर मिल जाएगा, इसमें आपको किचन भी मिल जाता है। साथ में इसमें आपको शोरूम की तरफ से एक वेलकम गिफ्ट भी मिलने वाला है। सर्विस इसमें आपको 3 फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती है, जिसमें आपका labour and washing charge free रहेगा। और वारंटी इसमें आपको 3 साल या 1 लाख किलोमीटर की मिल जाती है। ये जो वारंटी है आप इसको एक्सटेंड भी करा सकते हो एक्स्ट्रा पैसे देके। नंबर प्लेट आपको शोरूम से 7 दिन में ही मिल जाती है और आरसी जो है 3 मंथ्स में आपको शोरूम से मिलने वाली है। अगर आप कोई चॉइस का नंबर लेते हो तब आपकी जो आरसी है घर पे ही आती है। अब बात करते हैं इसके फाइनेंस की। फाइनेंस की जो मैं आपको स्कीम देने वाला हूँ, ये मैं आपको गवर्नमेंट बैंक की स्कीम दूंगा। आप गवर्नमेंट बैंक से किसी से भी ये स्कीम ले सकते हो। अगर आपकी सैलरी 60,000 प्लस है, सिबिल स्कोर आपका 750 का है, तब आपको इस कार पे 95% तक लोन मिल जाता है।
95% जो लोन होगा वो लगभग ग्यारह लाख छत्तीस हज़ार रुपये हो जाएगा ऑन रोड का, जिसमें आपकी डाउन पेमेंट आने वाली है ऑन रोड में से माइनस करेंगे 95% लोन को, तो आपकी जो शुरू में डाउन पेमेंट आ जाएगी उनसठ हज़ार आठ सौ अट्ठासी रुपये। जी हाँ, उनसठ हज़ार आठ सौ अट्ठासी रुपये में आप इसको घर लेके जा सकते हो। इसमें बैंक की तरफ से कोई प्रोसेसिंग फीस नहीं लगती, कोई हिडन चार्ज नहीं होता है। ईएमआई की बात करें तो इसमें तीन साल से ईएमआई स्टार्ट हो जाती है। छत्तीस हज़ार रुपये की आप तीन साल की ईएमआई करवा सकते हो और अट्ठाईस हज़ार दो सौ बयालीस रुपये की आपकी फोर्टी एट मंथ्स की ईएमआई होगी, जो कि चार साल के लिए ही वैलिड है। और तेईस हज़ार पाँच सौ तिरपन रुपये की आप सिक्सटी मंथ्स की ईएमआई करवा सकते हो, जो कि पाँच साल के लिए है। और बीस हज़ार चार सौ अड़तालीस रुपये की आप सेवेंटी टू मंथ्स की ईएमआई इसमें करवा सकते हो, जो कि छः साल के लिए वैलिड है। और अठारह हज़ार दो सौ अड़तालीस रुपये की आप इसमें एटी फोर मंथ्स की ईएमआई करा सकते हो, जो कि सात साल के लिए ही वैलिड है। इसमें जो लोन होता है मैक्सिमम सात साल के लिए लोन होगा। अगर आप प्राइवेट बैंक से करवाते हो तो इसमें आपको मैक्सिमम आठ साल के लिए लोन मिल जाएगा, बट उसमें आपको प्रोसेसिंग फीस एक्स्ट्रा पे करनी पड़ती है। इसमें जो डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड रहते हैं अब मैं आपको वो बता देता हूँ। केवाईसी के लिए आपको पैन कार्ड, आधार कार्ड और इलेक्ट्रिसिटी बिल देना पड़ता है। अगर आपके पास इलेक्ट्रिसिटी बिल नहीं है, आप रेंट पे रहते हो, तब आपका जो लोन होगा वो सेवेंटी टू एटी परसेंट ही लोन होगा। बट इसमें आपकी एक कंडीशन है, सैलरी आपकी क्रेडिट अकाउंट में होनी चाहिए। और इसमें एक फोटो रिक्वायर्ड रहती है, सिक्स मंथ्स की सैलरी स्लिप और सिक्स मंथ्स की बैंक स्टेटमेंट, जिसमें आपकी सैलरी क्रेडिट होती है। फॉर्म सिक्सटीन आपको दो साल का रिक्वायर्ड रहेगा और ऑफिस का आई कार्ड इसमें आपको देना पड़ता है। ये तो हो गया सैलरीड पर्सन के लिए डॉक्यूमेंट। अगर आप बिजनेस करते हो, बिजनेस के लिए मिनिमम जो आईटीआर रिक्वायर्ड रहती है वो आठ लाख प्लस की रिक्वायर्ड रहेगी। प्लस साथ में आपके पास जीएसटी सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके बिजनेस का। अगर आप इस कार को लेने का प्लान कर रहे हो तो शोरूम्स पे इसकी टेस्ट राइड भी अवेलेबल हो चुकी है और शोरूम का कॉन्टैक्ट नंबर, शोरूम का एड्रेस डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा। आप वहां से भी इस कार की टेस्ट राइड के लिए कॉन्टैक्ट कर सकते हो, इस स्कीम के लिए भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो। ये थी मेरी छोटी सी informative video. I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट informative वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।